आज मैं आपको बताने ओला हूँ UP issued marriage certificate पे UA embassy का attraction process step by step किस तरह से किया जाता है दिखो आज ये मेरे पास एक UP issued marriage certificate है इसके back side पे किस तरह से UAE के लिए step by step attraction हुआ है आज मैं आपको इस वीडियो में बताने ओला हूँ और कभी भी attestation करने के लिए इस तरह का original UP का marriage certificate चाही होता है with marriage registrar का इसतरह का stamp और signature चाही होता है आज कल काफी state से QR code वाला marriage certificate issue हो रहा है तो उस पे इस तरह का signature और stamp नहीं होगा तो भी चलता है अगर वो QR code वाला latest marriage certificate नहीं होगा तो इस तरह का origin marriage certificate with stamp or signature देना पड़ता है और काफी लोग ये certificate को safe रखने के लिए इसको lamination करके रखते है अगर आपने certificate को lamination करके रखा है तो इससे डरने की कोई बात नहीं है उसके back side का अम लोग जितना attachment के लिए lamination remove करने की ज़रूरत होती है उतना lamination remove करके MBC का attachment process करते है और attachment कभी भी original certificate के back side पे होता है xeroscopy, color copy या scan copy पे नहीं होता है काफी लोग बोलते हैं कि उनके friend ने, दोस्त ने, इसने scan copy पे या color copy पे किया है तो अभी तक मैं इतने साल से काम कर रहा हूँ, xeroscopy, scan copy पे MBC ने कभी attachment process नहीं किया है तो अभी मैं बताता हूँ, इसके back side पे किस तरह से attachment हुआ है, देखो यह certificate का back side है और non educational document जैसे कि marriage, birth, death certificate यह educational certificate नहीं है, non educational certificate है वो महारश्टरा मुंबई से attachment होता है, किसलिए इस पे देखो, महारश्टरा के काफी attachment के stamp दिखेंगे यह हम लोग महारश्टरा से attachment करते हैं, तो सबसे पहले हम लोगो इधर से महारश्टरा का notary करना पड़ता है देखो यह महारश्टरा का notary है, advocate का notary है, यह notary का stamp है और यह signature है, यह reward वाला भी notary है, और यह ticket भी notary के महारश्टरा के लगे हुए notary state wise थोड़ा बहुत difference होता है, तो उसमें कोई problem नहीं होता है तो इस तरह का notary करना पड़ता है, यह notary होने के बाद में हम लोग इसको महारश्टरा के home department में submit करते हैं, देखो यह home department का stamp है इसको काफी लोग महारश्टरा का home department बोलते हैं, काफी लोग इसको GAD बोलते हैं इसको काफी लोग mantra ले भी बोलते हैं, यह maharश्टरा के mantra ले से stamp होता है देखो यह लिखा है, home department, government of maharashtra यह home department है, maharashtra का, यह all-world India के जो भी non-educational certificate है marriage birth certificate वो attestation के लिए चल जाते है educational document जैसे degree, diploma होगा तो उस पर ये नहीं चलता है, ये non educational document पर ये करके फिर महाराष्टा का जो UAE embassy में submit करेंगे मुंबई का तो ये embassy उस पर attestation करके देती है तो ये home department का signature होने के बाद में उसको अमलोग UAE embassy मुंबई में submit करते हैं UAE embassy मुंबई में submit करेंगे तो इस तरह का embassy का stamp लगता है इसको काफी लोग India का MOFA भी बोलते हैं इसमें short form में इधर इधर लिखा है ministry of FSS का short form होता है MOFA देखो यहाँ MOFA भी लिखा हुए देखो यहाँ MOFA तो काफी लोग इसको India का MOFA भी बोलते हैं तो यह अपका Attachation process हो गया तो अपका UAE embassy का Attachation हो जाता है काफी लोग सोचते हैं अरे मेरा document UP का है या other state का है उसका महाराष्टा का कैसे चलेगा तो महाराष्टा का मेंसे आप नोटरी करके home department करके UAE embassy Attachation करेंगे तो चलता है embassy को जब तक request time नहीं मिलेगा embassy Attachation नहीं करेगा अरे embassy ने अपका Attachation कर दिया तो अपका Attachation process होई जाता है और वो चलता ही है काफी लोग मुंबई से ही non educational का Attachation करता है जो एकदम fast process है और काफी लोग पूछते हैं कि ये marriage certificate ये बच्चे लोग का birth certificate UAE embassy के लिए क्यों Attachation करना पड़ता है क्योंकि अगर आपको wife का spouse का wife का वहाँ आपका permanent visa निकालना हो तो उसका marriage certificate Attachation करके लेके ही जाना पड़ता है अगर आपको बच्चे का वहाँ का resident visa निकालना है तो बच्चे का अपको birth certificate इस तरह से back side से Attachation करके लेके जाना पड़ता है हम लोग marriage, birth, UP के degree certificate जो भी state है कोई भी state का हम लोग UAE embassy का Attachation process करके देते हैं degree, diploma living certificate marriage certificate birth certificate कुछ भी हो कतार, ओमान, बैरिन UAE, कुएट कहीं के लिए भी सब के लिए हम लोग करके देते हैं अगर वह Attachation करना हो तो मेरा screen पे number दिया है उस पे call या whatsapp कर सकते है अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया तो please like और subscribe कीजे Thank you